दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ पांच ऐसे काम जो आपको साइट पे काम कराते समय बिल्कुल भी नहीं करने हैं। अगर आप अपने घर की कंस्ट्रक्शन कराते समय ये पांच काम करते हैं तो आपकी जो Construction cost है ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगी। मैं आपको प्रैक्टिकल ऑन साइट वो चीज़ दिखाने वाला हूँ। अगर आप इनको ध्यान में रख के काम कराते हैं तो काफ़ी अच्छा पैसा आप बचा सकते हैं। और अगर आप ये करते भी हैं, कुछ लोग अब ये इस वीडियो में सोचेंगे कि मैं कुछ चीज़ों से कॉम्प्रोमाइज़ करने की बात करूँगा, नहीं, आपको कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना, बट अगर आप ये करते हैं तो इससे आपको कोई लाभ नहीं होने वाला है, नुकसान ही होगा। तो यहाँ पे हम वो चीज़ डिस्कस करेंगे। और सबसे अच्छी बात यह है कि मैं आपको दिखाऊंगा प्रैक्टिकल, ताकि आप उनको जब साइट पे काम आपका मिस्त्री या ठेकेदार कर रहा होगा तो वहाँ पे आप बहुत अच्छे से पहचान पाएंगे कि ये, ये काम ज़रूरी है या नहीं। तो मैंने कुछ काम लिख लिए हैं जिसमें कि अगर मैं बात करूँ तो पहला है कि जो हम अपने Column की Foundation देते हैं, आपने देखा होगा कि जो हम Column की जो एक्सकेवेशन करते हैं, जो हमारा गड्ढा खोदा जाता है, तो जिस भी साइज़ का गड्ढा होता है तो क्या होता है कि Column की फुटिंग को कास्ट करने का एक बहुत ही प्रॉपर तरीका होता है। चाहे तो आप इसको प्लेन कास्ट करें या आप टेपर मेट कास्ट करें। लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं कि जो भी आपका डेप्थ है Foundation के गड्ढे की, चाहे वो चार फीट है या पाँच फीट है, उसको पूरा पूरा कास्ट कर देते हैं कंक्रीट से। लेकिन यहाँ पे मैं आपसे कहना चाहूँगा कि ये आप करते हैं तो आपकी जो Construction cost है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है और ज़्यादा मजबूती में बिल्कुल भी मतलब कह सकता हूँ जब बहुत ही नेग्लिजिबल अंतर आता है। जबकि सही तरीका ये होता है कि आप टेपर में उसको कास्ट करें, जितनी आपकी फुटिंग की डेप्थ है उसका सेंटर जो भी लेके मैंने वीडियो डाली हुई है, और आप उस तरीके से कास्ट करते हैं तो लोड भी आपका बहुत ईजिली ट्रांसफ़र हो जाता है। लेकिन पूरा पूरा आप कंक्रीट को भर देते हैं तो आप ये समझ लीजिए कि आपकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी, बेफजूल यहाँ पे खर्चा आपका हो रहा है। तो पहली आपका ये ध्यान रखना है। दूसरा अगर हम बात करें तो आपने देखा होगा कि जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे कि जो Column हमारे प्लान किए जाते हैं किसी भी बिल्डिंग को बनाते समय, घर को बनाते समय, कि हमें हमें कहाँ Beam की किस साइज़ की ज़रूरत है, Column हमें कितनी दूरी पे देना चाहिए, कोई स्पैन काफ़ी ज़्यादा छूट रहा है आपका, हॉल है आपका, तो वहाँ पे ध्यान ये रखना ज़रूरी हो जाता है कि हमें यहाँ पे Column की ज़रूरत है, मतलब पहले ही पता करना ज़रूरी हो जाता है। लेकिन कुछ लोग जब बाद में आपके स्लैब में कोई मोमेंटम आता है, कोई Beam आपका झुक जाता है, तब आपको पता चलता है कि यहाँ पे हमें सपोर्ट की ज़रूरत है। और अगर आप जब बाद में सपोर्ट देते हैं, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे होंगे कि यहाँ पे <clears throat> ब्रिक का Column बना के दिया गया है, जो कि ना तो आपको उतनी मजबूती प्रोवाइड करा पाएगा, और यहाँ पे आपकी लेबर भी बाद में लगी, मटेरियल भी लगा, और जो आपकी बिल्डिंग थी वो भी आपकी उस तरीके से मजबूती नहीं दे पाएगी इस स्पैन में, इस जगह पे अगर कोई भी आप ऊपर लोड देते हैं। तो ध्यान रखिए, जहाँ भी हमारी Column की ज़रूरत पड़ रही है, Beam के साइज को अगर हमें बढ़ाना पड़ रहा है तो बढ़ा सकते हैं, लेकिन उस इस तरह की कमियां ना करें कि आप कुछ पैसे बचाने के चक्कर में आप ये प्रॉब्लम करें और आगे चल के आपका नुकसान ही होगा और खर्चा ही आपका बढ़ेगा।
अभी हम बात करेंगे तीसरी चीज़ की, तो वो ये है कि अक्सर मैंने देखा है कि जब साइड पे हमारा फाउंडेशन तक लेवल काम कंप्लीट होता है तो नीचे से जो पिलर हमारे Column आ रहे होते हैं उसको और पास वो ब्रिक से कास्ट करते हैं। कुछ लोग तो ब्रिक से सिर्फ टेम्परली ब्रिक लगाते हैं और कुछ लोग उसको ब्रिक वर्क कर देते हैं पूरा। अब इससे क्या होता है कि आपकी काफ़ी ज़्यादा ईंट फाउंडेशन में ही रह जाती है, जिसका कोई खर्चा भी, मतलब मैं सोचता हूँ इसका कोई बेफजूल ही खर्चा होगा, क्योंकि अगर यहाँ पे आप पिलर कास्ट करते प्रॉपर शटरिंग से तो कम कास्टिंग आपकी होती और आपकी लेबर भी कम लगती। आपको जितना पैसा शटरिंग वाले को देना होता उससे ज़्यादा ये आपकी ब्रिक यहाँ पे लग गई है, मैन पावर तो आपकी लगी लगी है। और यहाँ पे आप Column की जब तराई करते हैं तो अच्छे से तराई भी नहीं हो पाती। कुछ लोग टेम्प्रेरी ब्रिक लगाते हैं, बाद में हटा देते हैं, तो उस कंडीशन में आपका जो Beam Column है वो प्रॉपर कास्ट नहीं होता, ज़्यादा कंक्रीट लग जाती है और जो हनीकॉम रह जाते हैं उसमें, क्योंकि उसमें फिनिशिंग नहीं आ पाती है। तो आपको प्रॉपर शटरिंग यूज़ करनी है, ऐसे आपको ब्रिक लगानी नहीं चाहिए, क्योंकि इसमें भी आपकी जो कॉस्ट है वो इंक्रीज होती है। बाकी हम बात करेंगे नेक्स्ट काम के बारे में, तो वो ये काम है कि जब आप कोई भी कंडक्टिंग का काम करते हैं, प्लास्टरिंग प्लम्बिंग का काम करते हैं, तो क्या होता है कि हमें ये पहले ही करना होता है। लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं कि प्लानिंग नहीं कर पाते प्रॉपर वे में। कहीं मान लीजिए आपको कोई पाइप निकालना है कंडक्टिंग का, या आपको कोई प्लम्बिंग की फिटिंग इंक्रीज़ करनी है, कहीं कहीं कुछ पाइप आपको निकालना है, तो क्या होता है कि हमें वॉल को कटिंग करना पड़ता है। और जब आप वॉल कटिंग करते हैं तो आपकी अगर प्लास्टर हो जाता है या पेंट भी कुछ लोग कर देते हैं, उसके बाद आपको पता चलता है, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हो कि यहाँ पे पीओपी जो जो पुट्टी है वो कंप्लीट हो गई है, उसके बाद यहाँ पे चेस कटिंग की गई है। अब इस तरीके से करते हैं तो यहाँ पे आपकी लेबर भी लगती है, साथ ही साथ आपका जो पेंट है वो खामखा वेस्ट होता है, और उसके बाद आप रिपेयर कर भी देते हैं तो फिर वहाँ पे आपको नॉर्मली अगर आप पेंट करते हैं या पुट्टी करते हैं तो वहाँ पे क्रैक्स आपको आगे दिखाई देती है जब तक आप फाइबर मैश जाली यूज़ नहीं करते। तो फाइबर मैश यूज़ जाली करने का भी आपका खर्चा बढ़ता ही है। तो ये हुआ। लास्ट पॉइंट की बात करेंगे जो आपको ध्यान रखना है, जो कुछ लोग सिर्फ मजबूती मजबूती के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। मैं कहूँगा अगर आप सही से काम कर रहे हैं तो आपको मजबूती भी सही तरीके से मिल पाएगी, लेकिन गलत वे में करेंगे तो हो सकता है कि आपकी मजबूती मिले लेकिन आपका खर्चा काफ़ी ज़्यादा हो जाए। तो वो चीज़ें कंट्रोल करना हमारा काम रहता है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें जो Lintel beam आप प्रोवाइड करते हैं स्लैब उसमें वॉल पे, दरवाज़ों के ऊपर, दरवाज़ों के ऊपर, विंडो के ऊपर जो आप Beam देते हैं, जिसको डोर Beam भी बोलते हैं और Lintel beam भी बोला जाता है, तो वो Beam जो है आपको उसी स्पैन में देना है जितना आपका दरवाज़ा लगाया जा रहा है उस हिस्से में। जैसे मान लीजिए आपको यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखनी है कि मान लीजिए कि तीन फीट चौड़ा आपका दरवाज़ा है, तो आपको सात फीट या आठ फीट जितनी भी फीट आपकी हाइट है दरवाजे की, उस स्टैंडर्ड हाइट पे जो हमारा लिंटल लेवल कहलाया जाता है उस पर हमें एक Beam देना होता है, ताकि डायरेक्ट लोड जो ऊपर चिनाई की जाती है, ब्रिक वर्क किया जाता है, तो वो हमारे किसी भी चौखट पे या डोर फ्रेम पे या विंडो फ्रेम पे ना आए। तो इसलिए वहाँ पे Beam दिया था ताकि वो ईजिली ट्रांसफ़र कर दे दूसरी बाकी दीवारों पे। लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं कि पूरी दीवार पे ही उस Beam को दे देते हैं, जो कि देखा जाए तो नेसेसरी नहीं है, अननेसेसरी चीज़ें वो प्रोवाइड की जाती हैं और उस कंडीशन में आपकी रेनफोर्समेंट, कंक्रीट, मैन पावर ये ज़्यादा लग जाती है और वहाँ पे आपकी कॉस्ट भी इंक्रीज़ होती है। मेरा कहना ये है कि यहाँ पे अगर आप चार फीट का कोई दरवाज़ा है या तीन फीट का दरवाज़ा है तो आप उतना Beam दीजिए और, और पास आपको डेढ़ फीट एक्सटेंड कर देना है, मतलब डेढ़ फीट उसको बढ़ा देना है और इधर भी डेढ़ फीट बढ़ा देना है। यानी कि मोटा मोटा करें जाए तो डेढ़ से मतलब मिनिमम डेढ़ फीट आपको रखना होता है, एक से डेढ़ फीट, ताकि वो वॉल पे अच्छे से टिक जाए। ऐसा भी नहीं कि आप बिल्कुल ही उसको एंकर कोने पे एज पे ही टोक रोक दें, तो ऐसा नहीं है। लेकिन आपकी कोई बारह फीट की दीवार है और एक, एक, एक दीवार में आपका कोई दरवाज़ा आ रहा है तो पूरी बारह फीट दीवार पे आपको देने की ज़रूरत नहीं है, ये भी आप ध्यान रखें। कुछ चीज़ें सोचते हैं लोग कि इससे मजबूती बढ़ेगी, मजबूती बढ़ेगी, मजबूती अपनी जगह है, लेकिन कॉस्ट आपकी ज़्यादा बढ़ रही है वो एक अपनी जगह है। जब आप पैसा ही कुछ चीज़ों में ज़्यादा खर्च कर देंगे तो फिर आप मजबूती का क्या ध्यान रखेंगे। कुछ लोगों के पास ज़्यादा पैसा होता है तो मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, बट मैं समझता हूँ एक आम आदमी के लिए अपनी लाइफ में एक बार वो घर बना ले, यही बहुत बड़ी बात होती है। तो मैंने आपको ये पांच काम ऐसे बताए हैं जो आप अगर नहीं करेंगे, मतलब जो चीज़ें बताई गई हैं अगर आप नहीं भी करेंगे तो इससे आपका पैसा जो है वो खर्च नहीं होगा। और रही बात मजबूती की, तो बहुत ही ना के बराबर ही अंतर आता है। जैसे कि मैंने पहला वाला पॉइंट बताया था कि फाउंडेशन में पूरा कास्ट करने की ज़रूरत नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि वहाँ पे मजबूती नहीं बढ़ेगी, लेकिन वो मजबूती किसी काम की नहीं है, जबकि वो उससे ज़्यादा मजबूती या उतनी मजबूती आपको टेपर में भी मिल जाएगी। तो आई होप आपको ये मेरी प-, बताई गई पांच बातें आपको समझ में आई होंगी। मैंने प्रैक्टिकल दिखाने की कोशिश की है ताकि आप उसको समझ पाएँ। वीडियो अच्छी लगी तो मैं आपसे बस इतना कहूँगा, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, ताकि हम आगे आपके लिए वीडियो मोटिवेट होकर लाते रहें। हमें इससे मोटिवेशन मिलती है और आगे कंटिन्यू रहने का थोड़ा सा हमें अंदर से <laughs> खुशी होती है। Thank you for watching video, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।